Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट सिग्नल की, बहुत इंपॉर्टेंट पहचान की। तो चलिए समझते हैं और कुछ एग्जांपल्स आपके सामने लेंगे, बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। इस पर्टिकुलर मैं कहूँगा चार्ट को समझने की कोशिश करेंगे अलग-अलग एग्जाम्पल के माध्यम से। बड़े Move की तैयारी से पहले के माहौल को समझने की कोशिश करेंगे, कैसे बड़ा Move ट्रिगर हो रहा होता है, कैसे बड़ा Move तैयार हो रहा होता है, किस तरीके से जो है वहां पे आपको एक्युमुलेशन फेज आपको देखना है, उन सारी चीजों को देखेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन के लिए देखिए आपके सामने ऑलरेडी प्राइस एक्शन की सीरीज रेडी है, बस आपको देखना है और प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है। देखिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। आप कुछ भी देख लीजिए, कुछ भी सुन लीजिए, कुछ भी पढ़ लीजिए, लेकिन असली चीजें दिमाग में तभी सेट होंगी जब दिमाग के पास डेटा पहुंचेगा, और दिमाग के पास डेटा पढ़ने मात्र से नहीं पहुंचेगा, वो पहुंचेगा तो प्रैक्टिस के माध्यम से पहुंचेगा। तो इसलिए प्रैक्टिस बहुत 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 जरूरी है, तो प्रैक्टिस जरूर करें। तो चलिए आज समझते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से, और उसमें सबसे पहला एग्जाम्पल आएगा एनबीसीसी का। क्यों आएगा जरा देखिए, समझिए और सीखिए। एनबीसीसी का एग्जाम्पल मैं आपके सामने रख रहा हूं, ये वीकली चार्ट है। मैं आपको सबसे पहले मंथली चार्ट के ऊपर फोकस करवाऊंगा। ऐसे स्टॉक्स जब भी मुझे देखने को मिलते हैं तो मैं आपके सामने जरूर उनकी वीडियोज क्रिएट करता हूं। एक बड़ा फॉल जब भी ट्रिगर होता है, देखिए जरूर ध्यान दें, एक बड़ा फॉल जब भी ट्रिगर होता है तो वापसी आती है, और वापसी के बाद एक बेहतरीन करेक्शन आती है। जब वो बेहतरीन करेक्शन आती है तो चीजें रिजॉल्व हो रही होती है। एनबीसीसी 10 के लेवल के गया था, 15 के लेवल पे गया था, लेकिन हम इसकी बात नहीं कर रहे, हम इस करेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। थोड़ा सा पेशेंस चाहिए होता है, लेकिन रिजल्ट आपके सामने होता है। ये स्टॉक 3740 के लेवल से आप देख सकते हो क्या जबरदस्त, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है आपका मैक्स लॉस कितना हो सकता है, आपके पास लॉस डिफाइंड है। रैली आप देख रहे हो बिल्कुल टारगेट की तरफ जाता हुआ। आप, आपको हो गया यार ये स्टॉक ये जड़ पे देखने को मिल जाए तो मजा आ जाएगा। देखिए मैं आपको ये पर्टिकुलर चीज बता रहा हूं क्योंकि जब आप एग्जांपल्स देखोगे ना तो आप ढेर सारी चीजें सीखोगे। जरा देखना ध्यान से। अब हम देखिए, मैं आपको कहा था ये लेवल देखिए, ये मात्र सैंतीस रुपए के लेवल पे हम आपके लिए जब ये वीडियो लेके आए थे तो स्टॉक आप क्लियरली देख रहे हैं, Apr 9 का ये वीडियो है और Apr 9 पे एनबीसीसी का प्राइस क्या था देखिए, Apr 9 पे ये जस्ट स्टार्ट हो रहा था 37। आज की डेट में परसेंटेज वाइज देखोगे तो 37 के लेवल से अगर मैं देखूं तो कितना परसेंट भाग चुका है, 250% के पास। अगर मैं टारगेट की तरफ देखूं तो ऑलमोस्ट 250 से 300% के बीच में टारगेट, बिल्कुल टारगेट की तरफ। लेकिन जब आप अगर यहाँ पे ब्रेकआउट का सोचोगे तो बहुत बड़ा रिस्क आपको लगेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसी साइकोलॉजी, ऐसी मेंटेलिटी दिमाग में लेके आएंगे कि भैया निकलना है। जरा देखिए इंपल्स करेक्शन, ये बहुत ही बेसिक इंपॉर्टेंट सिग्नल मैं इसको कहूंगा। बड़े टाइम फ्रेम पे फॉल के बाद ऐसी स्थिति देखने को मिल जाए तो मजा आ जाता है। इसलिए बिल्कुल सटीक टाइम पर आपके लिए हम वीडियोस के माध्यम से स्टॉक्स के बारे में चर्चा करते हैं ताकि आप कुछ चीजें सीख पाओ। यहाँ पे अब एनसीसी लिमिटेड को देखते हैं, एक नहीं ये भी कंस्ट्रक्शन का है, ये भी स्टॉक आज थर्टीन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन में पहुंच चुका है। अगर आप एनसीसी को भी देखोगे तो वही सिमिलर जो एनबीसीसी है वही काइंड ऑफ स्ट्रक्चर इसने भी बनाया, क्योंकि ये भी वही कंस्ट्रक्शन वाला कंपनी है। फॉल, फॉल के बाद रैली, रैली के बाद ये करेक्शन। अब आपको यार अगर ये स्टॉक मुझे यहाँ पे मिल जाता है इन लेवल्स पे तो मजा आ जाता है एक प्रॉपर रिस्क के साथ। सीधे प्राइस देखिए कहाँ चला गया। अब ये जैसे मैंने आपको कहा एक ही सेक्टर का प्लेयर है, देखिए सीधे 200% की रैली आप देखो। आपको यार ये भी अगर उस टाइम पे देखने को मिल जाता तो मजा आ जाता। ये जरा देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट स्टॉक का अगर मैं नवंबर 15 थोड़ा सा पहले आपके सामने आया था और उसके बाद रैली आपने देखी। अगले एग्जांपल को देखते हैं, वो भी इसी कैटेगरी का स्टॉक है, अशोका बिल्डकॉन। अब अशोका बिल्डकॉन को आप देखोगे आप कहोगे यार इसमें क्या है, तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। अगेन सेम कैटेगरी, लेकिन एनबीसीसी, एनसीसी देखिए धीरे धीरे जा चुके हैं। ये बहुत लेट, ये भी रिसेंटली इसके बारे में चर्चा की थी और इसके बारे में जब चर्चा हुई थी तो यही चीज़ हमने आपको डिटेल में समझाई थी कि जब बड़े फॉल के बाद रिवर्सल आएगा तो आपको जो अगली करेक्शन होगी वो बहुत बेहतरीन लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी तैयार कर रही होती। तो अशोका बिल्डकॉन ने भी वाह भाई सीधे टारगेट की तरफ ये भी पहुंचता हुआ अशोका बिल्डकॉन। तो चलिए अशोका बिल्डकॉन को देखते हैं, जरा देखिए बिग मूव साइकिल, और बहुत अच्छे से इस पर्टिकुलर स्टॉक के वीडियो में जुलाई 24 का ये है, इसमें हमने सारी चर्चा इस बड़े फॉल के बारे में अलग-अलग एग्जांपल्स आपके सामने रखे थे, चाहे वो और भी स्टॉक्स हैं उन सब के एग्जांपल्स आपके सामने रखे थे। और ये मूव स्टार्ट होने से पहले अमेजिंग है कि नहीं? तो बेसिक चीज़ें आइडेंटिफाई, और मैं आपको बार-बार ये कहता हूं कि ये चीज़ें आपको मिलेंगी सीखने को, प्रैक्टिस के माध्यम से दिमाग में सेट होंगी। L N T finance holding को देखते हैं। अब L N T finance holding को देखिए, आपको लगेगा यार ये भी बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट है, वही चीज़ है, जरा देखिए। लेकिन आपको खरीदारी का मौका कब मिलेगा? ये रेंज 80-90 वाली रेंज, यानी कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये कहीं पे भी आप देखिए, जब आप बड़े टाइम फ्रेम्स को फॉलो करते हैं ना तो थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ता है। अगर मैं यहीं पर कहूं तो ये 4 से 5 महीने का पेशेंस है, उसके बाद आपने इसका जवाब देख लिया। अब आप देखिए जरा ध्यान से देखना, L N T F H को देखते हैं सबसे पहले, ठीक है। बिग साइकिल स्टार्टिंग, प्राइस क्या है 90 का, डेट क्या है देखिए 8 महीने पहले Apr 30, देख रहे हो क्या कंसोलिडेशन है, और रैली आप देख सकते हो। तो ये कहानी कौन सी है? सेम। अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे, आप जरूर देखना, सीखना कहानी। अब ये सारे मैं एग्जाम्पल एक साथ आपके सामने क्यों लेके आ रहा हूँ? क्योंकि सब में एक ही कहानी है, इसीलिए ये सारे एग्जाम्पल एक साथ आ रहे हैं। क्यों, क्या कहानी है? एक ही कहानी है कि हर स्टॉक एक बड़े फॉल के बाद की करेक्शन दे रहा है। देख रहे हो ओवरऑल हर स्टॉक एक बड़ा फॉल आया, बड़ा रिवर्सल आया, और उसके बाद की जो करेक्शन है उस पॉइंट को हम यहाँ पे ट्रिगर कर रहे हैं, उस पॉइंट को समझने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं।
एग्जाम्पल देखिए चार हो चुके हैं। L I C housing finance अभी 600 पे है, 33,000 करोड़ का हो चुका है मार्केट कैपिटलाइजेशन। आपको लग रहा होगा बहुत ही बढ़िया भाग रहा है, बहुत ही बेहतरीन हो चुका है। जरा देखिए, अब आपको देखिए, अब आप फिर रिलेट कर पाओगे। आपको यार ये तो अभी रिसेंटली स्टार्ट ही हो रहा है, बड़ा फॉल। आप देखिए ट्रिगर पॉइंट आपको यहाँ पे टू इक्वल लोज आपको देखने को मिल रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट पार्ट 420 का 420 से अभी जस्ट स्टार्ट है, ज्यादा दूर नहीं गया। लेकिन अगर मैं यहाँ पे देखूं आपको यार ये तो फिर अभी कुछ टाइम पहले ही स्टार्ट हुआ होगा, अगस्त और जुलाई के टाइम पे, तो इसका वीडियो भी आपने क्रिएट किया होगा, बिल्कुल किया होगा जी। आप देखिए जरा, stock from the house of LIC कब का है, जुलाई 19। क्या प्राइस था वहां पे, 384 समथिंग था। चीजें स्टार्ट हो रही थी। भाई ऐसे स्टॉक्स ना दिख जाए ना तो भाई छोड़ने के नहीं होते ऐसे स्टॉक्स में, क्योंकि हमारे पास क्या होता है, रिस्क जो है लिमिटेड होता है। अब मैं बात करते हैं रिस्क की। देखिए अब जैसे ये स्टार्ट हो रहा है, ऐसे स्टॉक में रिस्क की बात करें, बारे में बात करते हैं। ऐसे स्टॉक मतलब 420 के आसपास हम कह रहे थे, तो मान लो 420 के आसपास एंट्री ली, 420 पे, 410 पे, 415 पे, कहीं पे भी एंट्री ले लिया। अब आपको पता है कि भाई मेरा जो है यहाँ पे 100 रुपये का 100 रुपीज पर शेयर का लॉस है, फिक्स है, ठीक है। अब इनिशियल टारगेट जोन आपको दिख रहा है कि सीधे सीधे 560 है, फाइनल टारगेट जोन आपको दिख रहा है भाई 760। अब आपको ये पता है कि इस 100 रुपीज के लॉस में 420 से लेके 520, 620, 720 के आसपास तक ये मुझे 300 पॉइंट्स देके जाएगा। अब जरा सोचिए, अब आपको रिस्क पता है 100 पॉइंट्स का। अब मैं आपको बार बार कहता हूं कि बड़े जो टाइम फ्रेम्स होते हैं उनके अंदर लॉस को आपको डिफाइन करके आपको पोजीशन साइज को मैनेज करना है, क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज के टर्म्स में आपको बहुत बड़ा लगेगा। तो इसलिए इस स्टॉक में अगर आप 5000 का लॉस लेने को तैयार हो तो भाई 50 शेयर खरीद लीजिए, खत्म काम। 50 शेयर खरीदना आपने, अब 5000 के लॉस पे आपको पता है कि भाई आपको 15000 का यहाँ पे आराम से रन जो है जाने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो ये देखिए जरा सिचुएशन। तो अब मैं आपको यहाँ पे समराइजेशन करते हैं। देखिए बड़े टाइम फ्रेम है, बड़े टाइम फ्रेम में पेशेंस की जरूरत होगी, है कि नहीं है, होगी। बड़ा फॉल आया, वापसी हुई। देखिए स्टेप स्टेप क्या है इसमें, पहला स्टेप है बड़े टाइम फ्रेम को हम देख रहे हैं। बड़े टाइम फ्रेम में एक बड़ा फॉल आया, वापसी हुई, फिर जो करेक्शन आया। तो सबसे पहले क्या स्टेप वन, बड़ा टाइम फ्रेम। स्टेप टू, बड़ा फॉल, बड़ा फॉल के बाद स्टेप थ्री, बड़ा जंप, बड़े जंप के बाद एक बड़ी करेक्शन। बड़ा देखिए फॉल, बड़ा जंप, बड़ी करेक्शन, उसके बाद इस करेक्शन को देख के आपको क्या हुआ। तो हमारे पास हम सब चीज क्या है, बड़ा टाइम फ्रेम, बड़ा फॉल, बड़ा जंप, बड़ा करेक्शन और उसके बाद बड़ी रैली। तो इस पूरे समराइजेशन का जो एंड रिजल्ट है वो क्या है, बड़ी रैली। और अगर आपने ये वीडियोस पुरानी नहीं देखी तो मैं फिर से कहूँगा कि एक एक वीडियो जरूर देखें, आपको बहुत अच्छे से ये कॉन्सेप्ट समझा रखा है। बाकी प्राइस एक्शन सीरीज में तो हम बहुत बार इसकी चर्चा करते हैं, इसको हम कहते हैं बड़ी साइकिल, बड़ा टाइम फ्रेम। तो आप फिर से देखना क्या है, बड़ा फॉल, बड़ा जंप, बड़ी करेक्शन, उसके बाद बड़ी रैली, क्योंकि ये क्या है, बड़ा टाइम फ्रेम। बड़ा फॉल, बड़ा जंप, बड़ी करेक्शन, बड़ी रैली। क्यों, टाइम फ्रेम कौन सा है, बड़ा टाइम फ्रेम। बड़ा फॉल, बड़ी रैली, बड़ा करेक्शन, और उसके बाद क्या है, देखिए मैं इसको फॉल कह रहा हूं और इसको करेक्शन कह रहा हूं, रिलेट दिस थिंग, क्योंकि करेक्शन और फॉल में, क्योंकि यहाँ पे जब ये फॉल हुआ था उसके बाद रैली आई थी, करेक्शन कहते हैं। अगर इन कंपैरिजन टू दिस देखोगे तो आपको वॉल्यूम में गायब देखने को मिलेगा। तो ये समझना, इस पार्ट को समझना, जब हम बात कह रहे हैं ना, ये देखिए करेक्शन में वॉल्यूम गायब, आप रिलेट करना इस चीज़ को, देखिए करेक्शन में वॉल्यूम गायब, करेक्शन में वॉल्यूम गायब, करेक्शन में वॉल्यूम गायब। तो हम क्यों, क्यों इन चीज़ों को कह रहे हैं, देखिए करेक्शन में वॉल्यूम गायब। तो अब क्या, क्या, क्या बात थी हमारे पास, फिर से समराइज करना एक बार, क्या था, बड़ा फॉल, बड़ा जंप, बड़ी करेक्शन, बड़ी रैली। तो जो आपका एक्युमुलेशन का प्रोसेस था उसके बाद जो बड़ी रैली आई है वो उसका अंत रिजल्ट है। ये सब चीज़ें हम कहाँ पे देख रहे हैं, बड़ा टाइम फ्रेम। तो उम्मीद करता हूँ ये बड़ा बड़ा आपको समझ में जरूर आया होगा। तो चलिए वाइंड अप करते हैं इस वीडियो को। बाकी प्राइस एक्शन की सीरीज आपके लिए रेडी है। बड़ा टाइम फ्रेम हो या छोटा टाइम फ्रेम, कॉन्सेप्ट वही होते हैं, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम में क्या होता है, थोड़ा निश्चिंत। देखिए मैं आपको बड़े टाइम फ्रेम में क्यों कहता हूँ कि बड़े टाइम फ्रेम रिलायबल होते हैं, थोड़ा निश्चिंत होकर आप बैठ सकते हो। आपने क्या किया, अगर चालीस रुपए पे स्टॉक को खरीदा, आपने चालीस हज़ार की मान लो इन्वेस्टमेंट कर ली, अब आपको पता है आपका स्टॉप लॉस तीस पे है, दस हज़ार का आप लॉस लेने को तैयार हो। उसके बाद क्या होता है, ये जो उतार चढ़ाव इन बिटवीन आई है तो आप निश्चिंत हो जाते हो। आपको पहले ये पता है कि मेरा दस हज़ार का लॉस जो है वो फिक्स है, मतलब अगर मेरा प्लान फेल हो गया तो दस हज़ार का लॉस फिक्स है। लेकिन आपको पता है कि भाई जो आपने चालीस हज़ार की यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करी है तो आज की डेट के हिसाब से आप देखोगे आपको गई तो एक लाख बीस हज़ार हो चुकी है, है कि नहीं है? ये छोटी छोटी चीज़ है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट चीज़ है। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, शेयर कीजिए, लाइक, लाइक कीजिए और सीखते रहिए। देखिए, और जब भी आपको ऐसा कभी बड़ा टाइम फ्रेम, बड़ा फॉल, बड़ी करेक्शन देखने को मिले तो बड़ा इंतजार रैली का जरूर करें। And thank you, thank you for watching the video.